भारत के लोग जब कोरोना की दूसरी लहर से तबाह हैं और हर दिन हजारों की तादाद में मौतें हो रही हैं, ऐसे में कुछ ऐसे सर्वे सामने आए हैं जिनके नतीजे ये साफ साफ दर्शाते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता कम हो रही है। मॉर्निंग कंसल्ट के ग्लोबल अप्रूवल रेटिंग के मुताबिक ऐसा लग रहा है। वहीं एक दूसरे सर्वे में मोदी की लोकप्रियता का ग्राफ पहली बार 50 फीसदी के नीचे चला गया है। नोटबंदी, नागरिकता कानून के खिलाफ देशव्यापी आंदोलन, पिछले साल के कठोर लॉकडाउन और तीन कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन तक को झेल जाने वाले प्रधानमंत्री मोदी की छवि को सबसे बड़ा झटका लगा है। तेरह देशों के राष्ट्रीय अध्यक्षों के अप्रूवल रेटिंग और डिसअप्रूवल रेटिंग को ट्रैक करने वाली मॉर्निंग कंसल्ट के ग्लोबल अप्रूवल रेटिंग के हालिया आंकड़े दिखाते हैं कि अभी भी इन तेरह देशों के नेताओं में सबसे ज्यादा लोकप्रिय होने के बावजूद प्रधानमंत्री मोदी की अप्रूवल रेटिंग में एक अप्रैल से 11 मई के बीच 10 फीसदी की कमी आई है। जहां एक अप्रैल को उनकी अप्रूवल रेटिंग तिहत्तर फीसदी थी, वहीं 11 मई को यह लुढ़क कर तिरसठ फीसदी पर आ चुकी है। मोदी की अप्रूवल रेटिंग में एक अप्रैल से 11 मई के बीच 10 फीसदी की कमी आई है। उसी तरह उनके डिसअप्रूवल रेटिंग में एक अप्रैल से 11 मई के बीच 10 फीसदी का उछाल देखा गया है। इसके बीच वो 21 फीसदी से 31 फीसदी तक पहुंच चुकी है। सिर्फ मॉर्निंग कंसल्ट के अप्रूवल रेटिंग में ही नहीं, बल्कि भारतीय पोलस्टर ऑरमैक्स मीडिया के द्वारा 23 राज्यों के शहरी मतदाताओं के बीच कराए जाने वाले सर्वे के आंकड़े दिखाते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी की अप्रूवल रेटिंग दूसरी लहर के पहले जहां सत्तावन फीसदी थी, वहीं 11 मई तक ये 9 फीसदी कम होकर 48 फीसदी पर आ चुकी है। यह पहली दफा है जब प्रधानमंत्री मोदी की अप्रूवल रेटिंग ने 50 फीसदी के नीचे डुबकी मारी है। ऑरमैक्स मीडिया का यह अप्रूवल रेटिंग ग्राफ बताता है कि भारत चीन टकराव और चीनी ऐप बैन करते समय जहां प्रधानमंत्री मोदी उनहत्तर फीसदी अप्रूवल रेटिंग के साथ लोकप्रियता के शिखर पर थे, आज उनकी सरकार द्वारा कोरोना के कुप्रबंधन और हर रोज 4000 से ज्यादा मौतों के बीच अब उनकी अप्रूवल रेटिंग 48 फीसदी तक आ पहुंची है। असम तथा पुडुचेरी में जीत के बावजूद बंगाल चुनाव से लेकर उत्तर प्रदेश पंचायत चुनाव हो या देश के विभिन्न राज्यों में हुए उपचुनाव, bjp का खराब प्रदर्शन लोगों के बीच शायद प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता पहले से कम होने का सबूत है। यकीनन इन अप्रूवल रेटिंग एजेंसियों के आंकड़े लोकप्रियता को लेकर स्पष्ट जमीनी हालात बयां नहीं करते, लेकिन लोगों का मूड क्या है ये जरूर बता देते हैं। वैसे ये अभी का मूड है, इसका भविष्य में कोई सियासी नतीजा होगा या नहीं यह तो वक्त ही बताएगा। Bureau report, GoNews.